फ्रेंड्स, आजकल आप एक डिबेट सुन रहे होंगे या लोगों में बड़ी चर्चा हो रही है कि भारतीय महिलाओं को अब 33% भागीदारी दी जाएगी या 33% आरक्षण दिया जाएगा विधानसभाओं के अंदर, लोकसभा के अंदर और राज्यसभा के अंदर। देखिए दोस्तों, आज तक हमारे देश में 7500 सांसदों को चुना गया और उसमें मात्र 600 महिलाएं जगह बना पाई। तो अब आप परसेंटेज को देख सकते हैं कि उनका रिप्रेजेंटेशन कितना कम है। देखिए दोस्तों, अगर वर्तमान स्थिति की बात करी जाए तो मात्र 82 महिला सांसद हैं लोकसभा के अंदर और 31 महिला सांसद हैं राज्यसभा के अंदर। दोस्तों, राज्यों की विधानसभाओं में थोड़ी और ज्यादा गड़बड़ है। कोई भी ऐसी विधानसभा नहीं है पूरे भारत के अंदर जहां पर 15% महिलाएं एमएलए के रूप में चुनी गई हों या वो कानून के निर्माण में भागी दे रही हों। दोस्तों, सबसे जो हाईएस्ट नंबर है वो छत्तीसगढ़ का है, 14.44%। कहने का मतलब 15% भी भागीदारी महिला की नहीं है कानून के निर्माण में। तो देखिए दोस्तों, अगर कानून के निर्माण में उनकी भागीदारी नहीं है तो उनका इंपावर करना भी, उनको शक्तिशाली बनाना भी थोड़ा मुश्किल है। सो देखिए दोस्तों, 33% रिजर्वेशन के जरिए हम उनकी आवाज को एक मंच दे सकते हैं जहां से वो महिलाओं के लिए बहुत काम कर सकती हैं, महिलाओं को शक्तिशाली बना सकती हैं। सो दोस्तों, आप अगर फेवर में हैं तो मुझे कमेंट में लिखिए, अगर आप अगेंस्ट में हैं तो भी कमेंट में लिखिएगा।